अब वो कह रही है कि मेरे पति को मैंने मारा, उसके पति को मैं छीन रही हूँ। अरे क्या इंसान हो के तुम, जानवर हो के उम्र में जो मेरे साथ हुआ है ना, तेरे साथ होता तू कुछ नहीं कर पाती। जो भौंक रही हो ना कुत्तों की तरह भौंक रही हो तुम दोनों की दोनों। एक बैठी है अपने पति को छोड़ के, बिल्कुल तू दो चार महीने अपने पति के साथ रही, ऐसा तेरे साथ क्या हुआ जो तेरे पति ने छोड़ दिया, ये तूने बताया कभी सोशल मीडिया पे? डिवोर्स हो रहा है तेरा, क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है, ये बता ना तू। ये क्यों बत... मेरे को क्यों घसीट रही है तू बीच में ला ला के?
दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि सपना के घर में बहुत दिनों से प्रॉब्लम्स चल रही थी। सपना ने डिसाइड किया था कि सपना जब भी वीडियोस बनाएगी तो अपने सास ससुर को अपने वीडियोस में इन्वॉल्व नहीं करेगी, क्योंकि उनके सास ससुर कहीं ना कहीं उनको ताना मारते हैं कि हमारी वजह से तुम्हारा व्यूज़ आता है। तो सपना ने ये फाइनली डिसाइड कर लिया था कि अब जो भी वीडियोज़ बनेगा, जो भी कॉन्टेंट बनेगा, वो उनका खुद का होगा। बट अचानक सपना के एक और वीडियो ने सबको हैरान कर दिया कि आखिर इनके घर में चल क्या रहा है। सपना ने कहा है कि उनके सास ससुर के साथ उनकी सारी प्रॉब्लम्स शॉर्ट आउट हो चुका है, अब उनके सास ससुर उनके वीडियोस में भी आएंगे, सब कुछ दिखाएंगे। तो इसका क्रेडिट जाता है अंशु को, क्योंकि अंशु ने उनकी सास को कहीं ना कहीं सपना के लिए सपोर्ट किया है, सपना के लिए उनको समझाया बुझाया है कि वीडियोस में अगर वो नहीं आएंगे तो ये कंटेंट अच्छा नहीं लगेगा। लोगों को, को सपना के सास ससुर को देखना बहुत अच्छा लगता है वीडियोस में। और कहीं ना कहीं इतने दिनों से सपना के सास ससुर वीडियोस में नहीं आने के कारण सपना का चैनल भी थोड़ा बहुत डाउन जा रहा है, क्योंकि सपना के सास ससुर को बहुत से लोग पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि उनकी पूरी फैमिली जब तक वीडियोस में नहीं आती है तब तक वीडियोस पूरा ही नहीं लगता, ऐसा लगता है कुछ ना कुछ अधूरा रह गया है। और राजवीर भाई का सोचिए, राजवीर भाई आज जहाँ भी होंगे उनको कितना बुरा लग रहा होगा आज ये देख के कि अपना परिवार बिखर गया है। उन्होंने कभी ये नहीं सोचा होगा कि उनके अब्सेंस में परिवार इस तरीके से टूट के बिखर जाएगा। परिवार में सिर्फ चार सदस्य रहते हैं, अगर वो लोग भी आपस में मिलजुल के ना रह सके तो क्या फ़ायदा, क्योंकि अभी इन लोगों को ही एक दूसरे का सपोर्ट बनना पड़ेगा।